कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं Prime TV, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, Prime TV में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ शिखा मेहरोत्रा। आप देख रहे हैं प्राइम चर्चा, जिसमें हम बात करेंगे राजनीति पर। इस वक्त चुनावी माहौल है और चुनाव को देखते हुए अब चुनावी तारीख भी सामने आ गई है, जहां चुनाव आयोग ने चुनावी तारीख का ऐलान कर दिया है, जिसके बाद से सभी जो गठबंधन होने थे या फिर पार्टी की शेयरिंग होनी थी, सीट शेयरिंग होनी थी, उन सभी चीजों का समय अब पूरा हो गया है। अब जनसभाएं और रैलियों पर भी लगाम लग गई है। अब सिर्फ थोड़ी बहुत राहत है और बाकी सब चीजों पर लगाम लगती नजर आ रही है। अगर बात करें चुनाव की तो कई पार्टियों में गठबंधन हुआ है, वो चाहे सपा हो या फिर बीजेपी हो। सपा से जहां प्रसपा, लोकदल, रालोद कई पार्टियों ने गठबंधन किया है, तो वहीं बीजेपी ने भी गठबंधन किया है एक पार्टी से जिसका नाम है हिस्सेदारी मोर्चा। इस हिस्सेदारी मोर्चा ने कई दल जुड़े हुए हैं, दस पार्टियों से जुड़कर ये हिस्सेदारी मोर्चा बना है, जिसके साथ जिसमें चर्चा करने के लिए हमारे साथ दो मौजूद हैं मेहमान। उनसे हम जानेंगे कि आखिर ये दल क्या है और ये किन लोगों से संपर्क रखता है, इनके जो मुद्दे हैं वो क्या है। तो हम आज इन्हीं सब चीजों पे चर्चा करेंगे प्राइम चर्चा में। और इसी सब पे चर्चा के लिए हमारे साथ दो मेहमान मौजूद हैं। राष्ट्रीय अध्यक्ष शोषित समाज पार्टी से बाबूलाल राजभर जी जुड़ चुके हैं हमारे साथ, और सुनील कुशवाहा जी जो इंजीनियर हैं, इंजीनियर सुनील कुशवाहा जी राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं प्रगतिशील समाज पार्टी से। आप दोनों का बहुत बहुत स्वागत है। तो सबसे पहले सुनील कुशवाहा जी, मैं आपके पास आना चाहूंगी और जानना चाहूंगी कि जो ये आपकी पार्टी है वो दस पार्टियों से बना हुआ जो हिस्सेदारी मोर्चा है, तो इसे दस का दम कहा जाता है, आखिर इसके पीछे वजह क्या है?
देखिए, Prime TV को सबसे पहले धन्यवाद देना चाहता हूं कि हम लोगों को इस चुनावी चर्चा में शामिल किया। और भाजपा हिस्सेदारी मोर्चा गठबंधन दस दलों का एक मोर्चा है और भारतीय जनता पार्टी ने हिस्सेदारी मोर्चा के साथ गठबंधन किया, क्योंकि दस दल हैं इसमें, इसलिए इसको दस का दम कहा गया। और ये अलग-अलग क्षेत्रों से, अलग-अलग जातियों से जो दल हैं उनको मिलाकर हिस्सेदारी मोर्चा का गठन माननीय केवट रामधनी बिंद जी ने, जो कि हिस्सेदारी मोर्चा के संयोजक हैं, उन्होंने किया।
जी।
और मैं इंजीनियर सुनील कुशवाहा, राष्ट्रीय अध्यक्ष प्रगतिशील समाज पार्टी का, इस हिस्सेदारी मोर्चा गठबंधन का मैं सह संयोजक हूँ। और इसमें जो और जातियों के दल हैं, जैसे शोषित समाज पार्टी है, बाबूलाल राजभर जी राष्ट्रीय अध्यक्ष, इसी तरीके से मानव हित पार्टी कृष्ण गोपाल कश्यप जी और जलवंशी क्रांति दल ज्ञानेंद्र निषाद जी, और इसी तरीके से चौहान समाज है, प्रजापति समाज है।
जी।
पूर्वांचल की लगभग दस पार्टियों को मिलाकर हिस्सेदारी मोर्चा बना और इसमें अलग-अलग क्षेत्रों से सौ सवा सौ सीटों पर हम लोगों का बहुत बढ़िया प्रभाव है और जमीनी स्तर पर हम लोग संगठन रखते हैं, इसलिए इसको दस कदम आपने कहा।
जी बाबूलाल जी, मैं आपसे जानना चाहूंगी कि जिस तरह से दस पार्टियों से जुड़ के ये हिस्सेदारी मोर्चा बना है, तो इसमें किस वर्ग विशेष का सबसे ज्यादा सहयोग मिल रहा है आपको?
देखिए, हिस्सेदारी मोर्चा में दस जो दल है अलग अलग जातियों से संबंध रखने वाली जाति वो पार्टियां हैं, अलग अलग क्षेत्रों से क्षेत्रों से संबंध रखने वाली पार्टियां हैं। इसमें केवट समा समाज है, कुशवाहा समाज है, चंद चौहान समाज है, मुसहर समाज है, प्रजापति समाज है, कश्यप समाज है। और तो इस तरह से ये जातियाँ अपने, ये पार्टियाँ अपने अपने जातियों में अच्छा प्रभाव रखती हैं, अपने क्षेत्रों में अच्छा प्रभाव रखती हैं। तो ये इस तरह से दस दलों ने मिलकर के हम लोगों ने हिस्सेदारी मोर्चे का गठन किया है और 27 अक्टूबर को इस देश की सबसे बड़ी पार्टी बीजेपी के साथ इस हिस्सेदारी मोर्चा का गठबंधन हुआ है और गठबंधन के तहत हम लोग चुनाव क्षेत्र में जाएंगे, ऐसा हम लोगों के पहले से भी बात हो चुकी है।
जी जी सुनील जी, जिस तरह से अब चुनाव आयोग ने तारीखों का ऐलान कर दिया है तो अब सीट शेयरिंग पर सवाल उठ रहे हैं कि आखिर किसको कितनी सीट मिलेगी, तो आपको क्या लगता है कि कितनी सीट आपको भाजपा की तरफ से मिलेगी या आपकी कितनी सीटों की मांग है?
अब भाजपा हिस्सेदारी मोर्चा गठबंधन में जिस तरीके से 10 दल हैं और बहुत मजबूती से अपने अपने क्षेत्रों में ये प्रभाव रखते हैं और ज़मीनी स्तर पर इनका संगठनात्मक ढांचा है हम सभी का, और लंबे समय से हम लोग अपने अपने क्षेत्र में समाज के लिए और देश और गांव विकास, गांव गरीब किसान मजदूरों के लिए काम कर रहे हैं। उस आधार पर लगभग हम लोगों को उम्मीद है कि 25 सीटों की जो संख्या है वो हम लोगों का एक एजेंडा है और इस पे बातचीत चल रही है और लगभग 25 सीटों तक की हम लोग उम्मीद करते हैं कि भाजपा हिस्सेदारी मोर्चा गठबंधन को मिलेंगी।
जी बाबूलाल जी, आप भी इसी मोर्चा के अंग हैं, हम आपसे जानना चाहेंगे कि आखिर भाजपा से ही गठबंधन क्यों किया, आखिर ऐसी कौन सी नीति पसंद आई है भाजपा की?
देखिए, भाजपा एक राष्ट्रवादी पार्टी है और हमारे जितने भी घटक दल है सभी राष्ट्रवादी पार्टी है, जबकि इस प्रदेश पे और इस देश पे ज़्यादातर उत्तर प्रदेश पे परिवारवादी लिमिटेड राजनीतिक पार्टियां हैं। जैसे ये समाजवादी पार्टी है, वो राष्ट्रवादी ना होकर के हम उसको परिवारवादी पार्टी कह सकते हैं। ये कांग्रेस भी उसी तरह से है, बहुजन समाज पार्टी भी उसी तरह से, और एक छोटे नए दल जो भर के आए हैं पिल्ले बैंक की तरह, भद जिसे भादों में भदैला बैंक कहते हैं, उसी तरह से एक सुहेल देव भारतीय जनता समाज पार्टी आई है, वो भी परिवार एकदम पूरी तरह से ये टोटल पार्टियां जो है परिवारवाद में सीमित है।
जी।
जब जब इनकी सरकार बनी है, जब जब इनको मौका मिला है कुछ काम करने के लिए, ये केवल इनका इनका काम परिवार तक ही सीमित रहता है।
जी।
तो हम चूँकि राष्ट्र राष्ट्र के लिए, देश के लिए काम करना चाहते हैं, करते भी हैं। शोषित समाज जो भी गरीब तबके के लोग हैं, जो देश निर्माण में अपनी भूमिका निभा रहे हैं, हम उनके लिए काम करना चाहते हैं। हाँ, निश्चित रूप से हम लोग छोटे हैं तो अब हम हम लोगों की एक बड़ी पार्टियों की ज़रूरत थी, तो मैंने हम लोगों ने सोचा, सभी दसों दलों ने, हिस्सेदारी मोर्चे के जो घटक दल है सभी लोगों ने सोचा कि हमें ऐसी पार्टी से गठबंधन करना चाहिए जो राष्ट्र के लिए सोचती हो, पूरे देश के लिए सोचती हो, पूरे प्रदेश के लिए सोचती हो, किसी एक जाति विशेष या परिवार के लिए नहीं सोचती है।
जी।
तो हम कह सकते हैं कि भारतीय जनता पार्टी का एक छोटा कार्यकर्ता भी राष्ट्रीय अध्यक्ष बन सकता है, लेकिन जो जितनी परिवारवादी पार्टियां जो लिमिटेड कंपनी की तरह से है, उनमें राष्ट्रीय अध्यक्ष का पद एक परिवार तक सीमित रहता है।
जी।
आ, इसका हम लोग विरोध करते हैं, इससे हम लोग अलग रहते हैं। यह सोच करके राष्ट्रवादी के तौर पर एक लोकतंत्र में जो सबसे बड़ी पार्टी है उसके साथ हम लोगों ने गठबंधन किया है, बीजेपी बीजेपी के साथ।
जी।
जी
सुनील कुशवाहा जी, जिस तरह से सभी दल एक साथ आ गए और एक मोर्चा बन गए, तो इसकी शुरुआत कब हुई? कैसे ये सब दस दल एक साथ आए और सब अलग-अलग मतलब कि वर्ग से आते हैं और वर्ग विशेष को लेते हुए साथ चलते हैं, तो कब ये मन में आया कि सभी को एक साथ होकर आगे बढ़ना चाहिए और पूरे समाज को, देश को आगे बढ़ाना है इस मोर्चा के द्वारा?
तो देखिए, सही मायने में ये दसों दल अपने अपने क्षेत्र में काम कर रहे थे संगठनात्मक ढांचे के साथ, और एक तरीके से ये चूंकि छोटे दलों की गिनती में आते रहे और इनका विस्तार क्षेत्र कुछ विधानसभा तक या कुछ जिलों तक था। यद्यपि कि कुछ संगठन, कुछ पार्टियां लंबे जिलों में, कई जिलों में हैं, लेकिन इसमें माननीय केवट राम धनी बिंद जी का रोल, जो कि वर्तमान में भाजपा हिस्सेदारी मोर्चा गठबंधन के संयोजक हैं, उनका सबसे बड़ा अहम रोल है कि उन्होंने इन सभी दलों को ढूंढ निकाला।
जी।
जगह जगह ये अपने अपने क्षेत्रों में कार्य कर रहे थे और हम लोगों से भी संपर्क किया। हम लोगों ने मिलकर फिर एक प्लान बनाया कि एक साथ एकजुटता के साथ यूनिटी इस पावर के सिद्धांत को पालन करते हुए, चूंकि एकजुटता के साथ जब काम करने की बात आई तो सभी लोगों से सहमति बनी और फिर भाजपा हिस्सेदारी मोर्चा गठबंधन का मतलब एक तरीके से बनाया गया।
जी। जी।
और इसमें सबसे बड़ा रोल जो है संयोजक महोदय और माननीय केवट रामधनी बिंद जी का है।
जी।
उसके बाद फिर लगातार कई बैठकें हुई, कई मीटिंग्स हुई, फिर भारतीय जनता पार्टी के साथ वार्ताएं चालू हुई, फिर उनके प्रदेश अध्यक्ष और अन्य नेताओं से मुलाकात के बाद फिर इस मोर्चे का भारतीय जनता पार्टी के साथ पिछले 27 अक्टूबर को विधिवत भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश कार्यालय में घोषणा हुई।
जी। जी सुनील जी, बाबूलाल जी ने ये तो बता दिया कि उनकी वंशवाद की जो नीति चलती आ रही है देश में, जो कई पार्टियां हैं वंशवाद लेके चल रही, जिस वजह से आप लोगों ने बीजेपी का दामन थामा है, लेकिन जो चुनावी नीतियां हैं वो सबकी अलग-अलग होती है, तो क्या आप बीजेपी की नीतियों पे ही चुनाव लड़ेंगे या फिर अपनी कुछ नीतियों को लेके चल रहे हैं?
नहीं, गठबंधन हुआ है। गठबंधन होने का मतलब यह नहीं है कि पूरी तरीके से हम लोग बीजेपी की नीतियों पर चलेंगे। प्रत्येक पार्टी का अपना संविधान है और उसके अपने कुछ एजेंडे हैं, अलग-अलग क्षेत्रों के हिसाब से या उसके संगठनात्मक ढांचे के हिसाब से उनके अपने विजन हैं।
जी।
और उसके बाद फिर भाजपा हिस्सेदारी मोर्चा गठबंधन के तहत हम लोगों ने अपना एक कॉमन संकल्प पत्र तैयार किया और हम लोगों का गठबंधन जरूर है भारतीय जनता पार्टी के साथ, लेकिन कुछ कॉमन मुद्दों पर सहमति बनी हुई है, उन मुद्दों पर हम लोग भारतीय जनता पार्टी के साथ हैं और तमाम ऐसी नीतियां जो भारतीय जनता पार्टी के जो जन जनहित में हैं उनका भी हम लोग समर्थन करते हैं।
जी।
और यद्यपि कि गठबंधन है लेकिन अपने अपने एजेंडे हैं, अपनी अपनी पार्टियों के, अपने अपने क्षेत्रों के हिसाब से।
जी। जी, तो हम ये जानना चाहेंगे कि ऐसे कौन से एजेंडे हैं जिसको लेकर आपकी पार्टी या आपका मोर्चा आगे चल रहा है?
देखिए, सबसे पहला मोर्चा तो मत मोर्चे का एजेंडा यही है, जो कि सभी पार्टियों का भी एजेंडा है, कि जो जातियां और जो समाज इतने काफ़ी समय से आज़ादी मिले हम लोगों को काफ़ी समय हो गया और इस देश में अलग अलग दलों की सरकार रही, लंबे समय तक इस देश में कांग्रेस की भी सरकार रही, राष्ट्रीय स्तर पर भी रही, उत्तर प्रदेश में भी रही और अन्य राज्यों में भी क्षेत्रीय स्तर पर सरकारें रही हैं अलग अलग दलों की।
जी।
लेकिन आपने देखा कि इतना समय हो गया आज़ादी के बाद, लेकिन इस देश के जो गरीब किसान मजदूर, खासतौर से जो दबी कुचली जातियां हैं, उनके विकास की ओर खास ध्यान नहीं दिया गया और चुनाव के समय सिर्फ उनको याद किया जाता रहा और अन्य समय पर उनका विकास एक तरीके से बाधित रहा या उनके विकास के लिए कोई नई नीतियां नहीं बनाई गई।
जी।
इसी को देखते हुए शायद अलग अलग जातियों के लोगों ने अपने अपने समाज के उत्थान के लिए, अपने अपने क्षेत्रों के उत्थान के लिए दल बनाए। तो उसी क्रम में भारतीय जनता पार्टी के साथ जब हिस्सेदारी मोर्चा गठबंधन हुआ तो हम लोगों का मुख्य एजेंडा कह सकते हैं, जो इस गठबंधन का एजेंडा है या मोर्चे का एजेंडा या हम लोगों के पार्टियों का एजेंडा है, वह यह है कि जो जो तबका, जो हिस्सा समाज का विकास से वंचित रह गया, जिसको उसका हक और हिस्सा नहीं मिल पाया लंबे समय के बाद भी, उसको उसका हक हिस्सा दिलाने के लिए एक लड़ाई लड़ी जाए।
जी।
उसी के लिए इस मोर्चे का नाम भी हम लोगों ने हिस्सेदारी मोर्चा रखा। तो पहला और सबसे बड़ा एजेंडा हम लोगों का यही है कि हक और हिस्सा दिलाना वंचित तबके का।
जी। जी बाबूलाल जी, जिस तरह से सुनील जी ने बताया कि जो लोग अपने हक से वंचित रह गए हैं उनको उनका हक दिलाना, ये सबसे अहम मुद्दा है। लेकिन ये माना जाता है कि जो पिछड़े वर्ग के, पिछड़े समाज के लोग हैं उनका ज्यादातर वोट बसपा को जाता है। तो क्या हम देख सकते हैं कि आपके मोर्चे के द्वारा कई लोग जुड़े हुए हैं और अब बीजेपी को भी इसका समर्थन मिलेगा?
देखिए, जब बसपा इस समय तो थोड़ा सा हाशिए पे चल रही है, जिस समय बसपा अच्छा वो कर रही थी उस समय देखिए सभी जाति धर्म के लोगों ने बीजेपी बीएसपी को वोट दिया था। लेकिन जैसे सरकार बनी, चार बार मुख्यमंत्री बनी, चारों बार मुख्यमंत्री तो काल में बहन मायावती जी ने केवल एक जाति विशेष के लोगों के लिए काम किया है।
जी।
यही चीज हर पार्टियों, जो भी समाजवादी पार्टी भी है, सभी दल, सभी पूरे जितने हमारे देश में जितने गरीब शोषित वंचित तबके के लोग हैं, सभी लोग तो बात करते हैं, लेकिन जैसे ही सरकार बनती है, कुछ काम करने को उनको मौका मिलता है तो आकर के अपने जाति विशेष में अपने परिवार तक सीमित रहने का काम करती है। इसी को देखते हुए 2017 में उत्तर प्रदेश के सभी जाति धर्म के लोगों ने मिलकर के एक बीजेपी को प्रचंड बहुमत 315 का दिया, जो इति, इतिहास में एक रिकॉर्ड है।
जी। जी।
तो हम ये उत्तर प्रदेश आज जातिवाद और धर्मवाद से बाहर निकलना चाह रहा है, विकास के नाम पे, काम के नाम पे वोट करना चाह रहा है।
जी।
तो निश्चित रूप से आने वाला जो 2022 का समय होगा, सपा, बसपा और कांग्रेस का पतन होना निश्चित है। जो थोड़ा बहुत बच चुका है वो भी खत्म हो जाएगा। अब सरकार उन्हीं की बनेगी, सरकार उन्हीं की चलेगी जो सभी जाति धर्म के लोगों को लेकर के शोषित के नाम पे, गरीब शोषित वंचितों के नाम पे अपना काम करेंगे।
जी सुनील कुशवाहा जी, मैं आपसे जानना चाहूंगी कि क्या बीजेपी ने पिछड़े वर्ग, पिछड़े समाज के लिए काम किया है? क्योंकि विकास का दावा करती है, हर वर्ग विशेष को साथ लेकर चलने का, सबका साथ सबका विकास का नारा देती है, तो क्या काम किया गया है और अगर काम किया है तो वो कौन-कौन से काम है जो सबसे ऊपर रहे हैं पिछड़े वर्ग के लोगों के लिए, जिनको कभी महत्व नहीं दिया गया उनको महत्व मिला है इस सरकार में?
देखिए, किसी खास दल की बात, जैसे बीजेपी की बात कर रहे हैं कि क्या उन्होंने पिछड़े वर्गों के लिए काम किया है, तो इसका सबसे बड़ा अगर उदाहरण हम लोग देखें तो ये हिस्सेदारी मोर्चा के जो दस दल हैं, इसमें पिछड़े वर्ग के दल हैं और अति पिछड़े वर्ग के दल हैं, दलित दल दल हैं, और इनके साथ बीजेपी ने गठबंधन करके यह सिद्ध किया कि हम इस समाज के भी उत्थान के लिए कटिबद्ध हैं।
जी।
और इसके अलावा रही बात उनकी नीतियों की, तो अब पिछले सत्तर सालों से काफ़ी हमने देखा विकास नहीं हुआ पिछड़े समाज का, दलित समाज का और अन्य समाज का, लेकिन आज हम लोग गांव की बस्तियों में जाते हैं, हम लोग तो पीछे काफ़ी समय से संघर्ष कर रहे हैं, काम कर रहे हैं, क्षेत्रों में जाते रहे, लेकिन हमने देखा कि जो योजनाएं आज तक नहीं लागू की गई थी, इस तमाम जैसे गरीबों के लिए मकान हो, दलित बस्तियों के लिए उत्थान की बातें हों, सड़कों का निर्माण उन्होंने गांव-गांव तक पहुंचाने का काम किया, और स्कॉलरशिप्स है, वजीफा है, और इस तरीके से तमाम जो पिछड़ी जातियां हैं उनके उत्थान के लिए नीति निर्माण की दिशा में ये काम कर रहे हैं।
जी।
लेकिन चूंकि सत्तर साल से जो विकास अधूरा था या उनके उत्थान की बातें नहीं हो पा रही थी, अचानक कभी अचानक से कोई पर नहीं लग जाएगा, समय देना पड़ेगा। पाँच सात साल में हम लोगों ने देखा कि काफ़ी प्रयास इस वर्ग को ऊपर उठाने के लिए किए गए, लेकिन अभी नीतिगत मामलों में जो नीतियां जैसे बनती हैं, जो एक तो कुछ मसले ऐसे होते हैं जो दिन प्रतिदिन के सरोकार से जुड़े होते हैं, कुछ मसले ऐसे होते हैं जो नीतिगत मामले होते हैं जिसके लिए संसद और विधानसभाओं में कानून बनाने की जरूरत है।
जी। जी।
उस दिशा में भी भारतीय जनता पार्टी एक एजेंडा लेके काम कर रही है, हम लोगों ने देखा, जिसके परिणाम आने वाले दिनों में मिलेंगे।
जी सुनील जी, जिस तरह से सीटों की बात हुई तो 25 सीटों की मांग है और उम्मीद है कि 25 सीटें मिलेंगी बीजेपी की तरफ से, तो कौन-कौन सी जगह से सीट या फिर उम्मीदवार उतारना चाहते हैं आप? कहाँ से सीट मिलने की उम्मीद है और कहाँ से उम्मीदवार उतारेंगे?
देखिए, सीटों की जो बात है तो जो दो दो भी दल हैं इनके अपने अपने कार्यक्षेत्र हैं। निश्चित तौर पर ये पूर्वांचल की सौ सवा सौ सीटों पर ये हिस्सेदारी मोर्चा बहुत मजबूती से प्रभाव रखता है और इसके जो घटक दल हैं उनका अपना अपना कार्यक्षेत्र है, उनकी अपनी अपनी विधानसभाएं हैं। तो सीटों का मसला चूंकि एक कॉन्फिडेंशियल मामला होता है, इसलिए अभी हम लोग सीटों को एक्सपोज नहीं कर सकते हैं। अपने अपने क्षेत्र में ये घटक दल अपनी अपनी सीटों पर जिन पर इनको लड़ने की बात है वो अपनी तैयारी कर रहे हैं और आने वाले समय में इस बात को स्पष्ट हो जाएगा।
जी जी बाबूलाल जी, जिस तरह से कोरोना संक्रमण फैल रहा है और चुनाव भी है, तो ऐसे में तैयारियां क्या कुछ हैं आपकी?
देखिए, हम लोग तो शुरू से ज़मीन पे काम करते आए हैं। हम लोगों के लिए तैयारी की तैयारी के लिए कोई विशेष वो नहीं है, क्योंकि तैयारी तो उनके लिए होती है जो चुनाव में बरसाती मेढक की तरह से जनता के बीच जाते हैं।
जी।
हमारे जितने भी घटक दल हैं, हमारी पार्टी हैं, सभी लोग हैं जो हमेशा से शुरू से ही हम लोग ज़मीन पे काम करते आए हैं, गरीब तबके के लिए काम करते आए हैं। तो तैयारियां हम लोगों की ऑलरेडी पूरी है, वो कोई नई तैयारी नहीं करनी है।
जी।
तैयारियां तो उनके लिए कम पड़ जाएगी जो बस केवल इंतज़ार ये चुनाव का इंतज़ार कर रहे थे, उनके लिए तैयारियां कम पड़ सकती है।
जी।
जैसे अभी अभी सपा सुप्रीमो ने कहा है कि जो पिछले अपने अपने ये सरकार में लैपटॉप बांटे थे और टीका टिप्पणी करते रहते थे महाराज जी पर कि महाराज जी को लैपटॉप वगैरह नहीं चलाने आता है।
जी।
जैसे ही कल चुनाव आयोग ने घोषणा किया कि चुनाव सोशल साइट के माध्यम से, न्यूज़ चैनलों के माध्यम से चुनाव प्रचार जारी रहेगा, तो उन्होंने अपना एक वक्तव्य जारी किया था कल कि इसमें तो बीजेपी बाजी मार जाएगी। मतलब कि अब तक कहते ये आए हैं कि बीजेपी के लोगों को या उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री माननीय आदित्यनाथ योगी जी को लैपटॉप चलाने नहीं आता है, ये तमाम इस तरह से कर रहे थे।
जी। जी।
जैसे ही कल चुनाव आयोग ने कहा तो उनको अब वो कह रहे हैं कि सोशल साइट पे बीजेपी मजबूत पड़ेगी। अर्थात मैंने मेरे कहने का मतलब ये है कि कि अब उनके लिए तैयारी, उनके लिए थोड़ा सा विशेष जो भी समय चुनाव आयोग का जो प्रतिबंध लगा है उनके लिए थोड़ा सा कठिनाई महसूस हो रही है। उनके कल के वक्तव्य से ऐसा आभास हुआ है कि आने वाले 2022 में हमार हम जो सोच के चल रहे थे, बड़ी बड़ी रैलियों के माध्यम से, पैसे के माध्यम से वोट को प्रभावित करने का काम करेंगे। जैसा कि आपने पीयूष जैन वगैरह वगैरह का आपने देखा है, ये सभी लोग समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ता रहे हैं।
जी।
ये एक तरह से कहिए कि समाजवादी पार्टी के ये ये लाकर थे।
जी।
लेकिन मैं धन्यवाद देना चाहूँगा उत्तर प्रदेश के यशस्वी मुख्यमंत्री माननीय योगी जी को, जो उनके छिपे हुए लाकरों को ढूंढने का काम किया है। यहाँ तक कि दीवारों में कभी आपने सोचा नहीं होगा पैसे के लिए हम लोग अलमारी रखते हैं, तिजोरी रखते हैं, लेकिन समाजवादी पार्टी के जो लाकर्स लोग लोग हैं।
जी। बाबूलाल जी, इसका श्रेय तो आईटी को जाता है, क्या आप इसका श्रेय मुख्यमंत्री को दे रहे हैं?
देखिए, सरकार तो मुख्यमंत्री की है, लोकतंत्र में जो सरकार होती है उसी का मुख्य जाता है। आईटी विभाग को भी जब तक आप कुछ कर,
जी, क्योंकि विपक्ष तो इसी बात का आरोप लगा रही है कि सरकार के कहने पर ये सब हो रहा है और आप कह रहे हैं मुख्यमंत्री द्वारा करवाया गया है।
देखिए, मुख्यमंत्री का दायित्व बनता है कि हमारे प्रदेश में कौन क्या कर रहा है, कहाँ पे काला धन फंसा हुआ है, कहाँ अच्छा काम हो रहा है, कहाँ बुरा काम हो रहा है, उसकी सिफारिश करना हमारे उत्तर प्रदेश या प्रदेश की सरकार का परम कर्तव्य बनता है।
जी।
तो माननीय मुख्यमंत्री जी ने अपना कर्तव्य निभाया है।
जी।
बाकी काम जो आईटी और ईडी की जो टीम है अपनी काम निष्पक्षता से कर रही है, उसके लिए उनको भी बहुत बहुत धन्यवाद।
जी। जी सुनील जी, जिस तरह से आतंक पे लगाम लग रही है, अपराधियों पर लगाम लग रही है, तो बीजेपी के काम से क्या आप खुश नजर आ रहे हैं? और जिस तरह से अब आचार संहिता लग गई है तो जनता के बीच कैसे जाएंगे अब?
देखिए, जनता के बीच तो जाना होगा, लेकिन चूंकि कोरोना है और ये एक महत्वपूर्ण मसला है और इस समय जनसभाएं नहीं हो सकती हैं, स्वाभाविक बात है, मीटिंग्स नहीं हो सकती हैं, वर्चुअल माध्यम से जनता के बीच जाने की ज़रूरत है और सोशल मीडिया का इस्तेमाल करने की ज़रूरत है।
जी।
हम लोगों का काफ़ी पर्याप्त संगठनात्मक ढांचा है और सोशल मीडिया के माध्यम से भी हम लोग अपने बीच में लोगों तक पहुंचेंगे। और ये सिर्फ चुनाव की बात नहीं, हम लोग पहले से भी काम करते आए हैं और एक चुनौती तो है ही है, जहां जहां अब तक चुनाव जो है पब्लिक के बीच में जाके छोटी छोटी मीटिंग्स और बड़ी बड़ी जनसभाएं और रैली करके किए जाते रहे हैं।
जी।
ये एक बदलाव का दौर है। पीछे कोरोना काल में हम लोगों ने काफ़ी बदलाव भी आए हैं, जैसे एजुकेशन सिस्टम पूरा ऑनलाइन एजुकेशन सिस्टम हो गया, तो अब वर्चुअल माध्यम से जनसभाएं और रैलियां और मीटिंग्स भी हो सकती हैं और इससे कुछ फ़ायदा भी है, इसके कुछ नुकसान भी हैं।
जी। बिल्कुल।
फ़ायदे ये हैं कि बजट खर्च कम हो सकता है और उस तरीके से व्यापक रूप में जाके गांव-गांव जाने की ज़रूरत नहीं है।
जी। जी।
लेकिन नुकसान ये है कि कहीं ना कहीं एक जो अपील होती है, जो भावनात्मक लगाव होता है जनता के साथ, लेकिन इसमें हम लोगों का मोर्चा और ख़ासतौर से हम लोगों के जो घटक दल हैं, ये अपने अपने क्षेत्रों में लंबे समय से काम कर रहे हैं और इनका ज़मीनी स्तर पर बहुत मजबूती से लगाव है, इसलिए इससे बहुत विशेष फर्क नहीं पड़ने वाला है।
जी। जी। जी।
और भाजपा हिस्सेदारी मोर्चा गठबंधन को हम लोग बहुत आराम से कह सकते हैं कि भारतीय जनता पार्टी जैसे 300 सीटों की बात करती है, तो भाजपा हिस्सेदारी मोर्चा गठबंधन जो है तीन सौ पैंसठ सीटों को जिताकर एक बार फिर से भारतीय जनता पार्टी की सरकार उत्तर प्रदेश में माननीय योगी आदित्यनाथ जी के नेतृत्व में बनाने का काम करेगी।
जी।
ये हम लोगों को पूरी तरीके से विश्वास है कि माननीय केवट रामधनी बिंद जो कि हिस्सेदारी मोर्चा के संयोजक है, उनके नेतृत्व में ये मोर्चा एकजुटता और मजबूती से अपने अपने क्षेत्र में काम करके एक बार फिर से सरकार बनाने में अहम रोल अदा करेगा।
जी। जी। और जिस तरह से कोरोना काल के बीच में अभी ये लोकतंत्र का पर्व हो रहा है, इसमें क्या संदेश देना चाहेंगे जनता को?
ये संदेश देना चाहेंगे कि चुनाव तो बहुत संवैधानिक प्रक्रिया है, एक समय के बाद चुनाव होना जरूरी है, इसको टाला नहीं जा सकता शायद, इसलिए चुनाव आयोग और सरकार इसको अपने नियत समय पर संपन्न कराने की दिशा में पूरा तैयारी और प्रयास कर रहे हैं और जनता को भी इसमें एक सहयोग देना चाहिए।
जी।
हाँ, कोविड नियमों का पालन करते हुए, अपनी सुरक्षा का विशेष ध्यान देते हुए मास्क का यूज करें और बचत करते हुए इस चुनावी पर्व में, और एक त्यौहार है जिसको हम लोग कहते हैं लोकतंत्र का, इसमें अपनी पूरी भूमिका अदा करें।
जी। जी बिल्कुल। जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया दोनों मेहमानों को हमारे साथ जुड़ने के लिए। हमारे साथ बाबूलाल राजभर जी राष्ट्रीय अध्यक्ष शोषित समाज पार्टी से जुड़े थे और सुनील कुशवाहा जी राष्ट्रीय अध्यक्ष प्रसपा यानी प्रगतिशील समाज पार्टी से जुड़े थे, जो दोनों ही अंग है हिस्सेदारी मोर्चा के। तो हिस्सेदारी मोर्चा 10 पार्टियों से मिलकर बना है, जिसका गठबंधन हुआ है बीजेपी से। प्राइम चर्चा में फिलहाल इतना ही। तमाम खबरों के लिए देखते रहिए prime TV.
आपका सहयोग और आपका कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं Prime TV, सच साहस सरोकार।